आईटीआर यानी Income taxreturn file करने की लास्ट डेट है 31 जुलाई। तो 31 जुलाई से पहले अगर आपको भी अपना आईटीआर ऑनलाइन फिल करना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए।
Income taxefiling की साइट पर जाकर आपको सबसे पहले अपने पैन कार्ड के साथ लॉगिन कर लेना है। प्रोफाइल ओपन हो जाएगी, यहाँ फाइल नाउ का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करने के बाद असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करनी है, ऑनलाइन मोड सेलेक्ट करना है। ऑनलाइन मोड सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर स्टार्ट न्यू फाइलिंग, यहाँ आपको सेलेक्ट करना है कि आप इंडिविजुअल हैं, एच यू एफ हैं या अदर्स में आते हैं। उसके बाद आपको ITR फॉर्म नंबर सेलेक्ट करना है 1 2 3 4 में से आप जिसके लिए भी एलिजिबल हो वही फॉर्म सेलेक्ट करें। अगर इसकी जानकारी नहीं है तो पहले आप पूरी जानकारी ले लें। आगे प्रोसीड करने के बाद आपको बताना होगा कि आप आईटीआर क्यों फिल कर रहे हैं, वो रीज़न यहाँ पर टिक करना होगा। इसके बाद, इसके बाद यहाँ पर कुछ जानकारी है जो आपको भरनी है, जैसे कि आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपकी सैलरी की सारी जानकारी, अगर आप किसी तरह के एग्जेम्पशन के लिए एलिजिबल हैं तो वो जानकारी, जैसे कि आपने कोई डोनेशन दिया है तो उस पर एग्जेम्पशन मिलता है, वो सारी जानकारी, अगर आपके ऊपर कोई लोन है, आपकी अदर कोई इनकम है, तो वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर फिल करनी होती है। सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको प्रीव्यू देखने के लिए मिल जाता है। प्रीव्यू चेक करके आप उसे आगे प्रोसीड कर सकते हैं और ओटीपी डालकर उसे वैलिडेट भी करना होगा।
अगर आपको अपनी इनकम से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है तो फाइनल सबमिट करने से पहले एक बार अपने सीए से कंसल्ट ज़रूर कर लें।